आज इस वीडियो में बताएंगे कि LED Bulb का जो लाइफ को कैसे बढ़ा सकते हैं, जो एक साल की गारंटी में ख़रीद के लाते हैं। तो आप इसको इस कंपोनेंट का लगाओगे तो क्या होगा, आपको तीन से चार साल तक भी चला सकते हो, जो कि बहुत ही आसानी से आपको बहुत ही कम प्राइस में। तो देख सकते हैं हमारे पास ये क्या चीज़ है, ये है हमारा Fan Capacitor जो देखते हैं, देख सकते हैं इसका नंबर सब, ये two point two twenty five M F D का है ये कैपेसिटर। ये अच्छा वाला कैपेसिटर होना चाहिए, ना कि ख़राब वाला ना लें आप। अच्छा वाला कैपेसिटर है वही यूज करें, तभी ये आपका अच्छी तरीक़ा से काम करेगा। तो इस कैपेसिटर को देखिए हम किस तरह से आपको कनेक्शन करके दिखाएंगे। तो सबसे पहले जो LED Bulb होता है, इसको जब चलाने के लिए हमें एक होल्डर की आवश्यकता होती है। तो देखिए इस तरह का होल्डर लेते हैं और होल्डर में जब ऐसे लगा दें तभी जाके ये हमारा जल पाता है। तो इसी होल्डर में हमें किस तरह से कनेक्शन करना है, जो कनेक्शन करने के बाद में आपको ये जो तीन साल के जगह में आप कितने साल भी चल सकता है, इसका गारंटी आप खुद अंदाज़ लगा सकते हैं चला के। तो देखिए इस होल्डर में आपको कैसा कनेक्शन करना है, देख सकते हैं इस तरह से होल्डर है। तो होल्डर में देखिए इस तरह जो होता है, इसको आपको ओपन करना है। तो इसका कनेक्शन को देखिए किस तरह से करना है। तो देखिए एक कनेक्शन को यहाँ पे आपको टाइट करना है। ऐसा टाइट करने के बाद में देखिए आपको दूसरा कनेक्शन भी दिखाते हैं। उसके बाद में देखिए जो भी आपका होल्डर में जो एसी डायरेक्ट 220 कनेक्शन जो करेंगे, उसके लिए जो वायर होता है उस वायर में जैसे किस तरह से कनेक्शन होता है उसको दिखा देते हैं। जैसा कि ये हमारा एसी 220 वोल्ट का जो ये हमारा वायर है, जिसमें इसमें हम कनेक्शन करेंगे। तो देखिए जो भी होल्डर में होगा उस वायर में देखिए एक वायर को देखिए इस तरह से इसमें आपको कनेक्शन करना होगा। इसका कनेक्शन को इसमें एक वायर में इसमें देखिए एक नट में इसको आपको टाइट करना है। तो देखिए इस तरह से करना है। उसके बाद में और एक को देखिए देख सकते हैं इसको यहाँ पे कनेक्शन करना है। ये कनेक्शन को आप भूलना मत, गलती मत करना। जैसा कनेक्शन है वैसे ही सेम कनेक्शन करना और चला के देखना आप कितने दिन में आपका LED Bulb ख़राब होता है। देखिए उसके बाद में इसको आप यहाँ पे टेप मार सकते हैं इस जगह पे, और आप यहाँ पे ये कर सकते हैं कि इसका कवर को यहाँ पे डाल लीजिएगा और यहाँ पे इस तरह से चलाएंगे। देखिए ऐसा तो ये बन जाएगा। इसके आगे ये चीज़ को आपको कनेक्ट कर देना है, चाहे अब इस वायर के कहीं भी आप आगे लगा सकते हैं इसको। जो हमारा LED Bulb होता है, LED Bulb के देखिए होल्डर का जो होता है उससे आगे आप वायर में कहीं पर भी इस कैपेसिटर को ऐसा कनेक्शन करके लगा सकते हैं, जिसमें इसमें आपको तार ये लंबाई जोड़ के लगा सकते हैं, कहीं पे कट करके भी, जो बहुत ही आसानी से ये हो सकता है। तो देखिए अगर इसमें अगर सेम टू सेम इसमें अभी करना है तो देखिए इसका क्या करना है, इसको जैसे मैं आपको दिखा देता हूँ कि इसमें देखिए ये हमारा पावर कनेक्शन का जो केबल है, इसको आप दोनों को यहीं पे रहने देंगे तो भी ये चल जाएगा, क्योंकि इसमें डायरेक्ट इसी में रह जाएगा। तो देखिए इस वायर में जो आता है, इसके बीच में जो बहुत ही लंबा है, इसमें जगह नहीं है। तो देखिए इसके बीच में कहीं पर भी एक वायर को कट कर दीजिएगा। कट करने के बाद में देखिए एक वायर को यहाँ पे कीजिएगा और दूसरा वाला को यहाँ पे करिएगा। बीच में कट करके इसको एक एक छोर पे ऐसा आपको कनेक्शन कर देना है। आप इसके अंदर बीच में कहीं पर भी इसको आप कर सकते हैं। तो देखिए यही चीज़ आपको करना है और इसमें जो सेम कनेक्शन है वही आपको कनेक्शन को कर लेना है। जैसे अगर इसमें होल्डर के सामने ही करना चाहते हैं तो देखिए इस तरह से कर लीजिएगा। ये है हमारा एक कनेक्शन हो गया। अब इसको दोनों को एक एक में ऐसे ही सेम एक एक में कर लेना है। इतना करके अगर चला लोगे तो आपको देखिए जो एक साल में फ्यूज होने वाला बल्ब होता है, जो चलने वाला गारंटी मिलता है, वो आपको तीन साल चार साल तक भी चल जाएगा बिना कोई वोल्टेज का अप डाउन प्रॉब्लम में भी देखिए चल जाएगा। और आपको किसी भी तरह का रोशनी में प्रॉब्लम नहीं आएगा, क्योंकि जब रोशनी कम होता है बोलते हैं तो रोशनी कम नहीं होगा, जो है वही अच्छा वाला जब ये Fan Capacitor होगा तो आपको रोशनी में कुछ भी प्रॉब्लम नहीं होगा। जो आपको वोल्टेज अप डाउन होगा तो आपको स्टेबल वोल्टेज करके ये हमें आउटपुट में देगा। तो देखिए इसको हम क्या करते हैं, इसको हम टेप मार लेते हैं ताकि ये हमें कहीं शॉर्ट सर्किट ना हो। तो देख सकते हैं इस तरह का इलेक्ट्रिक टेप जो होता है, इलेक्ट्रिक टेप को आप इसी तरह से आप इसमें इसी तरह से इसको कर दीजिएगा, ये कोई दिक्कत नहीं होगा। और इसको यहाँ पे ये फिट कर दीजिएगा। देखिए इसको भी आप कहीं पर भी इसको फिक्स कर सकते हैं या फिर इसी तरह से रहेगा तो भी कोई दिक्कत नहीं है, पर इसमें आपको थोड़ा इसमें टेप उप मार दीजिएगा तो अच्छा रहेगा। तो देखिए इसी को हम इस बल्ब को जैसे अभी लगा के दिखाते हैं। देखिए इस तरह से लगाने के बाद में और इसका कनेक्शन को देखिए हम किस तरह से इसको कनेक्शन करते हैं। जब इसी वायर को देखिए हम लगाएंगे पावर बोर्ड में ये देखिए किस तरह से इसका रोशनी होता है, आप देख सकते हैं। तो देख सकते हैं ये हमारा जल रहा है, इसमें रोशनी में कोई भी दिक्कत नहीं होता है। आप इतना रोशनी होता है कि आपको जितना मिलता है उतना ही मिलेगा, थोड़ा बहुत कम मिल सकता है तो कोई टेंशन नहीं है, पर आपका LED Bulb आपका सुरक्षित हो जाता है, जो कि तीन साल से चार साल तक चला सकते हैं इस तरह का अगर सुरक्षित रह जाता है तो। तो I hope दोस्तों इस वीडियो से आपको सीखने को ज़रूर मिला होगा दोस्तों। तो हमारे वीडियो को ज़रूर लाइक कीजिएगा और हमारे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किए हो तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिएगा और हमारे चैनल के नोटिफिकेशन को भी ऑल नोटिफिकेशन पर सेट कर लीजिएगा ताकि इस तरह का कंटेंट आपको देखने को मिलते रहेगा दोस्तों। तो चलिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद।